अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो लाल रंग का बटन दबा कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पारने के लिए बेल आइकन को भी प्लेस कर दें नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ब्राइट मैस में आज हम दूइपदी ब्यांजक और त्रीपदी ब्यांजक का गुना सिखेंगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हमारा एक्जामपल यह है कि A पलस B इन्टो C पलस D पलस E यहाँ पे एक ब्यांजक जो है दूइपदी है और दूसरा ब्यांजक है वो त्रीपदी है तो दूइपदी से त्रीपदी में हमको क्या करना है गुना करना है तो हम क्या करेंगे देख़े सबसे पहले क्या करेंगे इस A को पहला जो ब्यंजчक है उसमें से 15 को यहां लिखेंगे फिर क्या करेंगे यह दूसरा ब्यों जबरेंगे C plus D plus E फिर क्या करेंगे ये B को plus B है तो plus B यहां लिख लेंगे और फिर से इस bracket के अंदर जब यंजग लिखा हुआ है उसको यहां लिख लेना है C plus D plus E अब हमें क्या करना है इस A से इस bracket के अंदर जो है उसमें गुना कर देना है तो A से C में गुना करेंगे कितना होगा A C पलस A से D में गुना करेंगे कितना होगा A D और A से E में गुना करेंगे कितना होगा A E पलस कचिन है अब इस B से यहां तक गुना कर देना है B से C में गुना करेंगे तो B C पलस B से D में गुना करेंगे तो bd पलस b से e में गुणा करेंगे तो d e हो गया अब यहाँ पे सब अलग अलग पद है सजातिय नहीं है इसलिए यह क्या हो गया आंसर हो गया हमारा आईए और example हम देखते हैं जिससे clear हो जाएगा यहाँ पे x पलस y into x पलस y पलस j ठीक है यहाँ पे देखिए क्या करना है x को यहाँ लिखना है और इस bracket को जो पद है ब्यंजग है उसको यहाँ पे लिख लेना है फिर पलस y को यहाँ लिखना है और फिर से इस ब्यंजग को यहाँ लिखना है x पलस y पलस z अब क्या करना है इस से यहां तक गुणा करना है इस Y से यहां तक गुणा कर देना है एक से X में गुणा करेंगे कितना होगा X स्क्वाइर क्योंकि बेस से हम है तो पावर जुर जाएगा प्लस चीन है प्लस देंगे एक जाती का है या नहीं तो एकस वाई और या एकस वाई यहाँ पे है सजाती है तो इसको हम जोड़ सकते हैं कितना लिख सकते एक से स्क्वार लिख लेना है पलस एकस वाई और एकस वाई कितना वन एकस वाई और वन एकस वाई लिख सकते हैं एक जेड नहीं है तो यहाँ नहीं है फिर yz वाला भी नहीं है तो yz यहाँ पे लिख लेना है और यहाँ पे y square लिख लेना है यही हमारा क्या हो गया answer हो गया चलिए एक और example हम लेते हैं यहाँ पे 2x plus 3 into x plus y plus 2 ठीक है इससे हमें गुणा करना है तो यहाँ पे 2x लिख लेंगे यह वाला इसको यहाँ पे लिख लेना है और यह वाला भी नजग यहाँ से x plus y plus 2 लिख लेना है पलस यह थीरी है तो थीरी यहाँ पे लिख लेना है into पुलह इस भी नजग को लिख लेना है x plus y plus 2 ठीक है अब हमें क्या करना है गुणा करना इससे इसमें गुणा करना है तो 2 का 2 और x square फिर फिर परेस्ट यहाした इस इसमाल गुना कारेंगे to xy कशिए देखू के इस इसमें इसमें गुना करेंगे 3य और 3 से 2 में गुना करेंगे तो 6 हो जाएगा आप देखिए कि इसमें का inga is Bear आगे आँई है'm vid XD हें भी नहीं है 2xy और यह x Fix क्या हो जाएगा 4 और 3 कितना हो जाएगा 7x हो जाएगा और पलस 3y पलस 6 है यही हमारा क्या होगा answer चलिए अगला example देखते हैं यहाँ पे 2x-3y into 2x square y minus 2xy square minus 3xy यह रहा है इसको कैसे गुना करेंगे फिर उसी तरह यहाँ पे 2x लिखना है और 2x square y minus 2xy square फिर minus 3xy लिखना है minus 3y है तो यहाँ पे minus 3y दे देना है और फिर से इस बेंजग को लिखना है 2x square minus 2xy square minus 3xy यहाँ पे y छुट गया है तो y मैं लिख देता हूँ अब हम क्या करेंगे इससे इसमें उनागर देना है इससे इसमें उनागर करेंगे तो दो दूना कितना होगा चार एकस का पावर जूर जाएगा तो x cube y हो जाएगा फिर minus 2 दूना 4 और x का पावर जूर जाएगा तो x square y हो जाएगा ठीक है फिर minus 2 तिया 6x square y तो दिक्कत नहें आगे चलिए यहाँ minus है तो इधर का चिन भी बदलता जाएगा यहाँ plus है और minus plus minus क्या होगा minus 3 दूना 6 और x square y का पावर जूर जूर जाएगा तो y square भी हो जाएगा minus minus क्या होगा plus होगा उसके बाद 3 दूना 6 और x y cube क्योंकि y देशने में तो पावर जूर जूर जाएगा और minus minus क्या होगा plus 3 दूना 9 x y square अब हमें यह देखना है कि इसमें सजातिय पद है या नहीं x square y square यहां भी है और यहां भी है x square y और x y square यह अलग-अलग है यह नहीं जूर जूर जाएगा लेकिन यह तो जूर यह अगड़ा सकते हैं क्या है दोनों minus में है यह जूर जाएगा चलिए देखते हैं 4 x cube y minus यह x square y square यहां भी x² y² दोनों माइनस में है तो जुट जाएगा चार्ज हो कितना होगा 10 x² y² अब x² y² आगे कहीं भी नहीं है तो माइनस 6 x² y लिख लेना है फिर आगे पलस 6 x y cube पलस 9 x y² लिख देंगे यही हमारा क्या होगा अंसर हो गया चलिए अब एक और example हम देखते हैं यहां पर 2 x-3 y² पलस 7 ठीक है और 3 x-2 है ला इस तरह से है तो हम इसमें भी गुना कर सकते हैं कोई दिक्कते नहीं है क्या करेंगे हम 2 x-3 y² पलस 7 ठीक है और इसमें से 3 x को यहां पर लिख लेना है ठीक है उसके अब माइनस 2 है तो माइनस 2 यहां लिख लेना है फिर से यह वलब रैकेट को यहां पर लिख सकते हैं 2 x-3 y² पलस 7 और जैसे गुना करते थे वैसे कर देना है 3 दूना 6 x² माइनस 3 तिया 9 x y² और 3 सते 21 x-2 दूना 4 x और माइनस माइनस पलस 2 तिया 6 y² और माइनस पलस माइनस 7 दूना 14 ठीक है अब हमें क्या करना है यह सजाती यह पत होगा उसको यह जोड देंगे यह घटा देंगे हमारा answer complete हो जाएगा देखिए यहां x वाला है चलिए को बातना 6 x² आगे कहें भी नहीं है 9 x y² वाला नहीं है x वाला x वाला यह पलस 21 माइनस 4 घट जाएगा 21 में से 4 घट जाएगा तो कितना बचेगा 17 पलस 17 x और पलस 6 y² और माइनस 4 यहीं हमारा क्या होगा अलसर होगा ठीक है चलिए अब हम त्रीपदी ब्यांजकों का गुना सीखेंगे तो चलिए टेकते हैं इसका एक्जाम पर चलिए सबसे पहला एक्जाम पर a पलस b पलस c into d पलस e पलस f यहां भी त्रीपदी ब्यांजक और यहां भी त्रीपदी ब्यांजक इसको हमको गुना करना है तो कैसे गुना करेंगे देखिए अगर इस ब्रैकेट को अगर खंड करेंगे माल लिजे कि अलग अलग लिखेंगे तो इसको ऐसे ही रहने देंगे अगर इसको खंड करेंगे अलग अलग लिखेंगे तो इसको ऐसे ही रहने देंगे देखिएगा हम इसमें से लेते हैं A को यहां लिखना है ठीक है और यह रैकेट वाला जो व्यांजक है इसको लिखना है D पलस E पलस F ठीक है उसके बाद फिर पलस B है तो पलस B यहां लिख लेना है और फिर यहां दी पलस E पलस F लिख लेना है तुना है यहां पर पलस C है त और भी से यहां तक गुना कर देना है तो A से B में घुना किजिएगा A,D, A से E में घुना किजिएगा E,E, A F F F B D D D B E F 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 गुलर्फल हो गया आएए इसको हम दूसरे तरह से भी लिख सकते हैं दूसरी भी थी हाना ऐसे भी गुना कर सकते हैं उसी को दिखते हैं A पलस B पलस C D पलस E पलस F ठीक है हम क्या करेंगे इस वार इसको ऐसे हिराने देंगे और इसको अलग-अलग पलस E लिख लेना है और इसको लिखना है A पलस B पलस C फिर क्या करना है पलस F यह वाल लिख लेना है और कुना है इसको यहाँ A A plus B plus C लिख लेना है ठीक है अब क्या करेंगे इससे में गुला करेंगे तो हम दिक्कते नहीं होगा कोई गलत भी नहीं होगा लेकिन अलफावेटिक लिखेंगे A, B, C, D में पहले A लिखते हैं उसके बाद भी D आता है, B आता है, फिर D आता है, तो हम इसको A, B लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि 5 गुले 4 लिखेंगे, तब भी 20 होगा, और 4 गुले 5 लिखते हैं, फिर भी क्या होता है, 20 होता है, इसलिए DA को हम A, B लिख D से C में गुना करेंगे C D, E से A में गुना करेंगे A, B से E में गुना करेंगे B, E, P, C से E में गुना करेंगे C, E, F से A में गुना करेंगे A, F, P, F से B में गुना करेंगे B, F, और P, F से C में गुना करेंगे C, F, क्या हो गया, आप देखें कि दोनों ही में हमारा answer क्या हो ग आगला इजाम्पल है 2x plus 3y minus 2 into 2x minus 4y plus 7 इसमें हमें गुना करना है तो क्या करेंगे इस 2x को यहाँ पे लिख लेना है और इस ब्रैकेट को यहाँ पे लिख लेना है जो उसके अंदर ब्यान जक्त है 2x minus 4y plus 7 ठीक है उसके बाद plus 3y लिखना है यह वाला plus 3y को यहाँ लिख लेना है और फिर से यह ब्यंजक यहाँ लिखना है 2x minus 4y plus 7 फिर यह 2 को minus 2 है तो minus 2 यहाँ पे लिखना है और पुना इस ब्यंजक को यहाँ लिखना है 2x minus 4y plus 7 अब हमें क्या गरना है इस 2x से यहां तक गुना करेंगे 3y से यहां तक गुना करेंगे और minus 2 से यहां तक गुना करके लिखेंगे तो चलिए 2 से इसमें गुना करेंगे 2x से तो कितना हो जाएगा 2 दूना 4 और x स्क्वाइर इस से इसमें गुना करेंगे एकस वाई, माइनस तीन चुगा, बारह, वाई, एसक्वाईर, बेश स्यम है, तो पावत जूर जाता है, पलस सात्या, एकीस, वाई, माइनस, दो दुना, चार, एकस, माइनस, माइनस क्या होगा, पलस होगा न, तो यहाँ पे, चार दुना, आठ, वाई, और दूसरते, माइनस, चार, लिख देना है, उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें सजातिया पद होगा, तो जो रहेंगे, यह घट आएंगे, चलिए रेखते हैं, यहाँ पे 4 x square वाला नहीं है, x square वाला आगी कहीं नहीं है, कोई रिकत नहीं है, x, y यहाँ पे भी हैं, और x, y यहाँ प 2x y उसके राज़ आगे देखते है x वाला यहाँ है और यहाँ भी है ये प्लस में ये माइनस में तो क्या होगा घर्ज करके लिखा जाएगा कितना 14 में से चार गया तो 10x ठीक है y स्क्राइब यहाँ है आगे नहीं है तो माइनस 12 y स्क्राइब लिख लेंगे उसके बाद y वाला यहाँ पे है और यहाँ पे है 21 और यह 8 है दोनों प्लस में है जोर देंगे 21 आठ कितना हो जाएगा 39 वाइफ ठीक है अब अब क्या करना है अचरपद देखना है तो अचरपद केवल यही के है तो माइनस 14 लिख देना है यही हमाना क्या होगा अंसर होगा चलिए एक और एक्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे 2x प्लस 3y square plus 2 ठीक है into 3x square y plus 2y minus 6 ठीक है देखिए यहाँ पे गुना करना है अब हम क्या करेंगे direct गुना करेंगे इस तरह से नहीं लिखेंगे बीना लिखेंगे इसमें गुना करेंगे किस से करना है इस से गुना करना है इसमें ठीक है तो 2x से इसमें गुना करेंगे चार और xy माइनस तो माइनस ठीक है और यहां पे इस से गुना करदेंगे तो साथ दुना 14x ठीक है अब इस से गुना करेंगे किसे गुना करेंगे ठीरी y square से इस पूरे ले तो 3Ti 9 और इसमें x square है और इसमें एक्स बना नहीं है तो एक्स को लिख देना है एक्स बलंहें तो Wahr का पैवर क्या गर्दा है जोर देना था तो वाय तुदे इस पावर कितने क्युद राइद क्युद हो जाएगा चलिए अब पावर प לאं चो और ऑतीन गु में हो जाएगा थी दो तिया 6 x square y और इस 2 से फिर इसमें गुना करेंगे तो 2 दुना 4 f 4 y ठीक है फिर इस 2 से 7 में गुना करेंगे तो 2 सते 14 माइनस हो जाएगा अब जो सजाती है पद होगा उसको जोरेंगे या घटाएंगे देखिए x cube y आगे कहीं पी है नहीं है तो इसको simple ऐसे लिख देना ह है नहीं है ठीक है एक सवाला कहीं पे है आगे एक सवाला नहीं है मतलब यह हुआ कि इसमें एक जाती का यानि कि सजाती पद एक भी नहीं है इसी लिए यही हमारा answer हो जाएगा क्या होगा यही हमारा answer हो जाएगा ठीक है आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडि झाल झाल